आज हम देखेंगे कितना जल्दी हम लोग बर्विक्यू जला सेकते हैं सब बहुत स्ट्रगल करते हैं बर्विक्यू जलानी के लिए तो मैं आज विदिन थ्री मिनिट्स आपको जला के दिखाती हूं पहले आप कोई भी पेपर ले लीजिए उसको थोड़ा सा रोल करके उसको फोल्ड कर लीजिए आप कोई भी शेप दे सकता है मैंने राउन शेप बनानी के लिए कोशिश किया फिर ये ओएल है, cooking oil है, cooking oil में आप dip कर लीजे इससे अच्छे से, अच्छे से dip कर लिया मैंने इसको, फिर इसको place कर दीजे बर्बीक्यू के अंदर, फिर next मैं ऐसे ही करके और दो बनाओंगी, paper को पहले roll कर लूँगी, फिर इसको round बना लूँगी, फिर इसको dip कर लूँगी अब कोई भी कुकिंग ओयल ले सकते हैं इसमें अब डिप कर लिजी अच्छे अब इसको भी मैंने डिप कर लिए अच्छे से फिर मीडिल में मैंने इस तीनों को एक साथ रख दिया अभी पेपर के चारो ओर आप थोड़ा थोड़ा करके चार को डालिए उसके उपर हलके 20 को इस Muslimad कीजिएगा बीच में के पेपर रहना चाहिए आप उपर से उसको कवर कीजिए फिर एक अब फिर अभी इसमें आग लगा दीजिए पेपर में जितने भी पेपर है आप साइड में आग लगा दीजिए उसके ऊपर फिर से आप उसके ऊपर चारकोल को डाल दीजिए थोड़ा-थोड़ा करके और अपने आप ही उसको जलने दीजिए जितने भी पेपर है साइड में जैसे पेपर जलने लगेगा आप चारो और चारकोल से कवर कर दीजे इसको जैसे आपके पूरा पेपर में आग लग जाएगा चारकोल के अंदर भी आग लग जाएगा धीरे-धीरे तब उसके उपर आप नेट डालिएगा उससे पहले आप उसको खुला ही छोड़िए अब देख सकते हैं वी दिन 2-3 मिनिट्स के अंदर चारकोल गरम हो गया और उसमें आग पकर रहा है अब इसके ऊपर आप नेट लगा लिजिए क्योंकि आग पकर लिया है फिर आप चिकन डाल दीजिए ऊपर और फिर एंजोई कीजिए बर्बीक्यू थैंक्यू अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगें तो आपको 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 पर आपको नेट लगा लगें प्लीज सब्सक्राइब किजिए लाइक किजिए शेर किजिए थैंक्यू प्लीज सब्सक्राइब किजिए बर्बीक्यू